हेलो फ्रेंड्स फारी थी आपनों स्वागत छे आपड़ा सेकंड लेक्चर मां पावर इलेक्रोनिक्स ना लास्ट टाइम आपड़े जो यूतुब के कोई पन स्वीच होए प्रैक्टिकल स्वीच तरीके जारे यूज थती होए त्यारे एनी कैरेक्टरिस्टिक्स के भी जो ही है अने turn on and turn off time finite हो हो जो ही है तो आब दो ही वस्तु जो ही थी आपड़े and also we have seen the practical characteristics and we have seen that we will get the forward voltage drop, leakage current and switching as well as the conduction losses ज्यारे पाण आपड़े प्रैक्टिकल स्वीच उस करी है जा त्यारे आपनने आपड़े लोसिच मरता होई छे तो आब दी वस्तु आपड़े लास्ट time जो ही थी so let us start with the today's topic which is classification of power electronic converter तमने याद छे के अलग अलग प्रकार नो input आपड़े कोई पन कनवर्टर ने आपी सक्किये ए AC होई सके अथवा DC होई सके अन्ने आउट्पूट मां आपड़े बे प्रकार ना आउट्पूट लई सक्किये का तो AC आपनने जो ही से का आपन DC जो ही से अबे आए AC वेरियेबल वोल्टेज वेरियेबल फ्रिक्वांसी नो पौन होई सके अन्ने DC फिक्स डीसी अथवा वेरियेबल डीसी पौन होई सके तो पहले टाइक नूं कनवर्टर छे सपोज AC टू DC आपड़े AC सर्किट AC सप्लाइवाई लेबल छे अन्ने इमा DC नो यूज करी ने अपड़े बनाई एज जैनने केवाई AC to DC कनवर्डर अथवा ये अपड़े रैक्टिफायर कहता होई जो पावर इलेक्ट्रोनिक डीवाइस माँ जो पावर इलेक्रोनिक्स डायोड पावर डायोड नो यूज करिए तो ये अन्कंट्रोल्ड रैक्टि converter that is rectifier if it is a power diode is used or it is AC to DC converter if SCR is used another type of classification is power electronic converter AC to DC जोई हो हो है हगे आपड़े जोई है DC to AC DC supply जबलेबल ज़े जनरली solar panels होई चाहे जोई जोई चाहे न आउटपूट माथ ही आपड़े AC जोईत हो होई चाहे at a required voltage अने frequency कि जेथी ए ग्रीड साथे connect थाई सके तो एना माटे DC to AC converter नी जरूर पड़े power level उपरवाई चे अन्ने DC to AC converter ने KY inverter अवे inverter single phase, three phase, voltage source inverter, current source inverter गणा बदा टाइप ना inverter, series inverter, parallel inverter गणा बदा टाइप ना inverter आपता होई चे तो आ बदाज inverter आपड़े particular एक चेप्टर मा बणशू पना या classification मा बीजू थयू DC to AC converter which is called as a inverter let us go for the third one, now third one is DC to DC converter I think DC to DC converter हवे बदा ना खबर पड़ी यही चे, हवे DC to DC convert करवा नी जरूर शू तो fixed DC आउत होई ने अपड़े variable DC मा convert करवो होई तो आपड़े DC to DC converter नी जरूर पड़े आपड़े variable DC supply मेलवा माटे होई जरूर तो एहने केवाई chopper, अवे different types of chopper circuits अवाई लेबल छे, घणा बदा टाइप ना chopper जे, क्लास A, B, C, D, आने क्लास E सुधी ना chopper होई जे, step-up, step-down chopper होई जे, even AC choppers पनवे possible जे, पड़े आपड़े, आपड़ा classification माँ जो इसू DC to DC converter, जे fixed DC नी वेरियाबल DC मा conversion करीने आपड़े यहने केवाई chopper, ओके, so this is the chopper, third type of converter, अने जे last type of converter जे, यहने केवाई AC to AC converter, अवे AC to AC converter, AC to AC converter नी जरूर खरे खर होई शे खरी, तो के हाँ, fixed AC आउतु होई, fixed AC आउतु होई, अने आपड़े यहने variable AC मा convert करू होई, अथ्वा fixed frequency AC आउतु होई, यहने आपड़े variable frequency मा convert करू होई, variable frequency मा convert करू होई, तो आपड़े AC to AC converter नी जरूर पड़े, अवे AC to AC converter voltage माटे होई सके, अथ्वा frequency माटे होई सके, यह प्रमाने यहना बे पार्ट पड़े जे, एक नेक एवाई AC voltage controller जे fixed AC नुँ variable AC मा convert करिया आपे, अने बीजू छे cyclo converter जे step up अथ्वा step down frequency ने करिया आपे, तो AC to AC converter माँ बे टाएप होई छे, एक AC voltage controller जे voltage माटे होई अने बीजू छे cyclo converter के जे frequency माटे होई, अरोबर, इनवर्टर माँ पन आपड़े frequency चेंज करी सके, that we will see in inverter chapter when we study it, तो आप चार टाइपना converter थाया, एक हतू, एक हतू AC to DC जेने आपड़े rectifier करियो, rectifier आने controlled rectifier अथ्वा converter कीदू, बीजू आतू DC to DC जेने कीदू आपड़े chopper, त्रीजू आतू DC to AC जेने आपड़े inverter करियो, अने AC to AC मा बे आवया, एमा, the first one is AC voltage controller, जे voltage माटे आतू, आने बीजू आतू frequency माटे, जे step up, step down frequency माटे यूच्ता है, एक है जेने केवाई cyclo converter, तो आप सिवाई, static switches तरीक है पन power electronic devices यूच्ता है, तो आप अधू थायू एनू classification, hope you have understood, अब नेक्स्ट छे आपड़ी applications of power electronics, तो घणी बदी applications वाई जे, power electronics नी, तो let us try to understand the applications of power electronics, तो यह जे डाइग्राम बताएलो जे, एमा कही कही application आपने बतावेली जे, तो पहली छे automotive, इल्ले के electric vehicles माँ, आने battery chargers माँ, तो electric vehicles आने battery chargers माँ, आपड़े power electronic devices नो use करी, विजू छे health care, health care ना जे instruments आवे, medical instruments आवे, एमा आपड़े power electronic devices मोटा भागी यूस करता होये जे, aerospace engineering एटले के आपड़ा जे aerospace vehicles होय, जे planes होय, अथवा sea planes होय, helicopters होय, एमा पण गणा बदा power electronic devices आने controllers नो use तो होये जे, बीजे एक application छे renewable energy, तो आ renewable energy, पर्टिकुलर्ली बेटाइप नी renewable energy आपड़े यूस करिये जे, solar अने wind, तो आ solar अने wind बनने मा आपड़े converters नो use करो पड़े, जे मा आपड़े आगड़ जो यूतु, आपड़े solar नो output आपड़े DC मरतो होये जे, and the output is DC and we require AC, so in between we require a converter which is called as an inverter, तो कोई पन solar पैनल अने आपड़ा कोई terrace उपर नाखे ली होये, तो आप दा inverter type of converter नो आपड़े जरूर पड़े, ये पन power electronic नी आपड़े एक application थाए, similarly, ज्यारे wind turbine नो output variable speed ना लीदे fluctuating मरतो होये जे, त्यारे पन आपड़े कोई cyclo converter अथवा inverter नो यूज करवो पड़े, तो त्याँ पन आपड़े power electronic devices नो यूज करवो पड़े जे, आज सिवाए consumer electronics अदले गणी बदी consumer electronics नी products, ये माँ पन एल्ले के residential एजवेल एज residential applications माँ आपड़े entertainment माँ पन आपड़े power electronic devices नो यूज करिये जे, आने बीजी घणी बदी applications चे, satellite communication चे, medical instrumentation चे, पछी आपड़ा laptop ना के ना chargers चे, पछी आपड़े एक metro train बताये ली चे, आपड़े power electronic devices नो यूज करी सकिये, तो आपड़े इज power electronic device ने applications चे, broadly classified आपड़े करिये, तो आर इतनू classification आपड़े थतु होई जे, तो एननी applications ने आपड़े बाद करिये, तो industrial applications चे, तो industrial applications माँ rolling mills चे, textile industries माँ यूज थतु होई जे, cement industry, particularly arc furnaces industry माँ, arc furnaces या induction furnaces होई जे, तो induction furnaces माँ, power electronic devices गणा बदा यूज थता होई जे, तो ए बदी इंडस्ट्रियल application, particularly drives पन जे, तो drives माँ, power electronic drives सज यूज थता होई जे, तो आप अब अदी आपड़े इंडस्ट्रियल applications माँ, बीजी जे commercial application, commercial माँ पन, air conditioner से, refrigeration से, then office equipment से, elevators से, lamp dimmer circuits से, बदी आप अदी commercial application थे, तो आप अदी इंडस्ट्रियल application माँ पन, आपड़े power electronic devices नो यूज करिया जे, particularly एक application नी बात करिया, तो UPS, uninterruptible power supply, आपड़े power electronic devices नो यूज करिया जे, पछी domestic application से, एकडम simple आपड़े example लही है, तो एक्जांबल थाए आपड़े फैन रेगूलेटर, जे माँ, डायक ट्रायक पैर यूज था यूज है लिए होई से, जे डायक अने ट्रायक बनने power electronic devices माँ आपड़े consider करी सकी है, तो domestic applications माँ पण गणिबदी जेगे आपड़े cooking माँ जे dryer माँ जे air conditioning, refrigerator, personal computer, vacuum cleaner आपड़े जो domestic applications माँ आपड़े power electronic devices अने convertors नो यूज करता होई है जे, तो next one is aerospace, aerospace engineering माँ पण एना जे power supply होई अथवा तो एनी जे braking अथवा रिजनरेटी ब्रेकिंग होई अथवा एनी battery charger करवानी जे circuit होई बधा माँ आपड़े power electronic devices नो यूज करता होई है जे, next one जे telecommunication, telecommunication माँ पण आपड़े सपोज एमा charger को यूज ततु है तो एमा पण telecommunication नी circuits माँ आपड़े use करिये जे, transportation मा, transportation मा electric vehicle जे, electric vehicle नो जे battery charging station होई, तिया पण आपड़े power electronic devices नो अथवा convertors नो यूज करिये जे, next one जे, एक power system जे, power system माँ एक बहुज major application जे, जे HVDC के बाई, high voltage DC transmission, तो high voltage DC transmission माँ पण आपड़े power electronic devices नो यूज करिये जे, बरोबर, एज लिते switch the reactors जे, अथवा fax devices जे, power electronics माँ गणी बदी applications जे, आखो एक subject एनो थाई सके, के power electronic applications in power system, एनो आखो एक पडिकुलर 40 लाग नो आखो subject थी सके, आने medical instruments माँ आपड़े अमना बाद करिये, medical instruments माँ पौन गणी बदी जेग्या है, instrument बनावा माँ अथवा एनो temperature control करवा माँ अथवा robotics arm बनावा माँ आखे, ओपरेशन करवा माटे पन अवे वपराता होई जे, नेनो रोबोट्स जे, तेमा पन power electronic devices नो यूस तो होई जे, ता बदी अप्लिकेशन्स चे आपड़ी power electronics, industrial, commercial, domestic, aerospace, telecommunication, transportation, power system and medical instruments, ओके, अवे अप्लिकेशन्स पछी आपड़े जोवानों छे, कया कया devices, power electronic devices तरीके considered थाई जे, अने एना symbol होई जे, करण के, जनरली आवी वस्तु पुछा दिवाई जे, एक्जाम मां, बेके त्रोन मार्क मां, के आज पावर electronic device छे, ए डिवाईस नो तमें symbol द्रो करो, अने एनु, एनु तमें, फुल फर्म आपो के, एनी characteristics ड्रो करो, आवा सवालो पुछा दावाई जे, तो power electronic device मां, पैल्लू डिवाईस छे, जेने आपड़े केवाई, power diode, तो power diode, जे आपड़े signal diode, simple diode छे, एवो जे अनो symbol छे, तो symbol माधी आपने खबरना आपड़े का signal diode छे पावर डायोड छे, पन जो एनु कंस्ट्रक्षन जोई है, तो power diode नु कंस्ट्रक्षन थो डूख अलग होई जे, तो आपड़े आपड़े आपने डीटेल मां बनी सु, power diode नी characteristics अने एनु कंस्ट्रक्षन, पन पावर डायोड ना ये एक symbol जोई लेए, आपड़े पावर ड डायोड के ओष ऑछा, अनकंट्रोल डिवाईस के जोई, अनकं ट्रोल, अल्ले एक वारे आ ँन धाई जोई पावर रायोड था, पसी आपड़े इनोh, एने इक न्कंत्रोल करी सकता नथी, टो अग कोल tapas, पावन दिवाई, तो that is called as a uncontrolled device, अनादर टायोड तो डियोड हे there that is a capsule type of diode capsule type of diodes पना अवता हुआ है जे पर्टिक्लर इंदक्शन फर्नेशिस मा के जिया हाई पावर डिवाइस नो यूज करवानो होई त्यां एवा टाइप ना कनवर्टर्स मा यूज ततु होई चे तो तो that is called as a power diode आमा तमारे याद राखवानो चे यहनो symbol नेक्स्ट वन इस सोकली डायोड सोकली डायोड नो symbol आर इतनो जे बरबार तो सोकली डायोड इस अल्सो वन टाइप अ डायोड यहनो जो construction जोई ए то पी एन पी एन टाइप ओ आ एनो सिंबोल जे बरोबर आनो construction जो ही है तो पी एन पी एन टाइप ओ डिवाइस जे एनोड आने कैथोड वाई चे यहाँ पॉरबर आने सोखली डाइओड जिया पल्स ट्रिगरिंग मां यूज करवानो हो एतिया सोखली डाइओड यूज करता हो ही है जो आपड़े तो पल्स ट्रिगरिंग जिया करवानो हो एतिया सोखली डाइओड यूज ता है आने यहनोग आने आने आफ स्टेट आपड़े कंट्रोल करी सकता होता ना दिखां किया यहाँ कोई गेट कंट्रोल छहा है नहीं ओके तो दाट इस कॉल्ड एस शॉखली यहनी पावर रेटिंग कैपेसिटी वजारे होई छे पने आपड़े इजीली स्वीच अन अथ्वा आफ करी सक्किये तो आएनो सिंबोल तमारे यहाद राखवान हो छे बिजी टाइप नूँ जे डिवाइस चे यहने केवाई बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर अहीं पी एन ट्रांजिस्टर मा जे इन ट्रांजिस्टर होई छे त्यां एक एरो बतावेलो होई छे ऑणि एस रित erf ment transistor जेंटर वखा़े लो है एमां इन वर्ड़ आरो देखाड़े लो होई चे आमां प्वहाद ऑड़ आ से होई तो थ्री टर्मिनल्स ऑफ धी बाइपोलर जंक transistor can also be consider as a power electronic device if it can able to handle the power level ok . So that type 2T092 and then जेन T0220 150 watts माटे यूस्था दू हाई छे पजी T03 जे 300 watts माटे पन यूस्था दू हाई छे अन्ने जनरली कोई पन T092 series नू होए 92 series मा आर इतनू configuration होई छे अथो आना terminal identification होई छे first one is emitter second one is base and third one is collector तो आर इतना अलग अलग टाइप ना आपड़े T039 जनरली आपड़े lab मा यूस्था होई छे बरबर एज रिते T012 के 220 series होई छे आपड़े lab मा यूस्था होई छे आ टाइप ना चे T092 छे पन आपड़े अपड़े electronic lab मा यूस्था होई छे तो आ बदा यूस्था प्रकार होँ छे आपड़े यहां याद राखवानों छे अनू NPNNNPNP transistor नो symbol याद राखवानों छे अनू टार्मिनल इडेंटिप्रिगेशन विजी टाइप नो डिवाइस से जाने के वाई insulated gate bipolar junction transistor अथवा bipolar transistor IGBT अत्यारे जो जो ये तो SCR अथवा थाइरिस्टर नी जेगिया IGBT गणा बदा यूस्था थाथा होई छे तो nowadays IGBT is replacing the thyristors okay now what is the symbol the symbol is the combination of transistor and SCR SCR नो symbol आपने खबर जे के SCR मा 3J terminal होई SCR नो symbol डोकर ये तो ये एक gate terminal आवे तो SCR नो symbol धाय आने transistor नो symbol डोकर ये तो transistor नो symbol कही गार इतना होई छे ओके तो transistor अने SCR आ बन्ने नों combination करी एतो transistor ना त्रण टर्मिनल होई छे एन और कैथोड अने gate अने bipolar transistor अत्वा BJT ना जे त्रण टर्मिनल होई छे ये होई छे collector, emitter अने base तो आ बेस नी जग्या है जो आपड़े हैं या collector अने emitter ये ट्रांजिस्टर मा दी लिदेला जे अने gate छे ये अपड़े SCR मा लिदा जे तो IGBT इस हाइब्रेट डिवाइस डे वस्तुनों बनेल होई छे एक ट्रांजिस्टर अने बीजो SCR ये लेनों construction PN PN टाइप होई अने it will work as a transistor तो collector, emitter अने ये त्रीजो टर्मिनल थाए gate आज ये पाटिकुलर लाइन छे ये ये शू देखाड़े जे it's a insulated gate आजे फूल लाइन छे देखाड़ेज आपनने insulated gate तो it's a insulated gate bipolar transistor symbol येनों जे पैकेजिंग जोई ए तो T03P पैकेजिंग होई छे अने gate collector emitter ये रितनों येनों terminal identification होई छे एज रिते जे power IGBT होई एनों power IGBT में आर इतनों construction जोई जैने capsule type of IGBT पन केवाई एमा जे आ जे टर्मिनल छे ये आपड़ो cathode थासे आ जे टर्मिनल छे अथवा जे आ बोड़ी छे ये एनोड थासे अथवा आ कलेक्टर थासे area emitter थासे आणे gate थासे आने जे last one छे emitter थासे एले उपपर नी side connect थासे आपड़ों कलेक्टर नीचे नी side आपड़ों collect थासे connect थासे emitter आने जे बच्चे नों टर्मिनल देखा डेलों छे आ थासे gate terminal तो आने capsule type IGBT गेवाए आने IGBT ना modules पर मर्दा होई जे जे मां बे IGBT already connected होई एर इतनू आपड़ों होई जे तो यहां बे IGBT connected थे एवों देखाड़ेलों छे आने module केवाए just for your information so this is called as a IGBT module IGBT module यहां एक सेमिक्रोन नों IGBT module आपड़े देखाड़ेलों छे T24 जे मां बे IGBT insulated gate bipolar transistor बतारेला छे तो IGBT नों एक तो full form आपने अबरू जोए insulated gate bipolar transistor यहनो symbol आपने यहाद हो जोए collect अने अने त्रों टर्मिनल केया छे collector emitter अने gate तो आँ थसे आपड़ों IGBT next आपड़ों जे device जेने के भाई MOSFET अथा तो power MOSFET के भाई तो पहला तो MOSFET नो full form शो दाए तो M stands for metal, metal oxide semiconductor field effect transistor, field effect transistor अपड़े ECNC subject मा बनी गेला छिये field effect transistor, metal oxide semiconductor field effect transistor, A MOSFET नो full form दाए अने power MOSFET एडले के ये power vertical MOSFET होई सके, power MOSFET होई सके एडले के येनों जे level छे power handling capacity छे वदारे छे हवे जो symbol नी वाद करिए तो एना बे टाइप ना जेम ट्रांजिस्टर मा बे टाइप ना ट्रांजिस्टर होई छे एनप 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 अहिया पन बे टाइप ना अपनने MOSFET जोवा मड़े एक छे एन चेनल MOSFET अने भीज़ु छे P इनप एरो जो इनप डेखा डेलो होई तो एनप एरो अपनने देखा डए छे एन चेनल अन्ने जो आ एरो बार्नी सायों देखा डेलो हुआ तो एने के वाई P चैनल मौसपेट तो आ एन चैनल आने P चैनल मौसपेट छे ACY enhancement type of मौसपेट आन्ने depletion type of मौसपेट पन आवे ए आपड़े जारे मौसपेट इन डीटेल बनीशु त्यारे आपड़े समझीशु अरो बार्बार मौसपेट के हुँ देखा दुआ है तो आर इतनो IRF Z24N मौसपेट देखा डेलो चाहिया अरो बार्बार आने एनी अलग-अलग सिरीज आवती हुआ छे T0220, T0262, 263, 247, 252 आर इतनी अलग-अलग एनी टाइपस आवती हुआ छे डिपेंडिंग अपन इट्स टाइप एस वेल अज दी रेटिंग तो मौसपेट नो सिम्बोल है यह तमारे याद राखवानू छे अने एना टर्मिनल अने नो जे फुल फॉल फॉम छे तमारे याद राखवानू छे तो आ थायो आपडू पावर मौसपेट ड्रें शोर्स गेट एना टर्मिनल हुआ अने मौसपेट नो फॉल फॉल फॉम थाये अने एना टर्मिनल हुआ छे एना टर्मिनल हुआ छे एनार केथ़ड आने गेट एनार केथ़ड ने पावर टर्मिनल केवाए गेट इस अ कंट्रोल टर्मिनल तो आ रितनो एनो सिंबोल हुआ छे एनो जो इंटरनल कंस्रक्षन जोई है तैना इंटरनल कंस्रक्षन मां चार लियर हुआ छे एक P बिजु N फरिदी P आने फरिदी N तो str is a four-layer device बिजु जंक्षन अहीं आ मड़ें अन्या आ त्रीजु जंक्षन छे तु एंमा त्रणड जंक्षन थाए जंक्षन जेवन जंक्षन जेटू अन्या जंक्षन जेट्सं जेट्स 시 receives जे इनर P layer आगर आपने जे रिजियं छे इनर P layer त्या आपने गेट कनेक करता हुए छे तो आ गेट ने अम्मेज या कनेक करी ने न देखाड दीए पॉण आपने एटलू ध्यान रागता हुए जे के इट मस्त बी कनेक्टेड अड दी इनर P layer इनर अंदर नुझे पी लेयर छे तियां आपणे गेट कनेक करता हुआ है छिए तो आ छे एनू इंटरनल कंस्ट्रक्षन अने क्यों देखाते हुआ है जे तो आ रितनों SCR अत्वा थाइरिस्ट आपणी लैब मा यूज़ करता हुआ है जे आपणी जे प्रैक्टिकल लैब फए एक एमा आपणे आनू जो झो तो आइडेंटिबिकेशन तो आइडेंटिबिकेशन अडर इतनू याद राखवानूआ है जे K A G पहला कैथोड आवे बीसों इनर आणाणी ंर आवे his गेट आवे आपन इनर तरिकेज वर्वर्क करें तो आयनू टर्मिनला इनर इनution हुए भरो ब आमेंजे मोटो डर्मिनल से कैथोर्ट तरीके वर करता हूए छे अन्ने आजे डर्मिनल छे त्या अपड़े गेट कनेक्स हुए है छे आजे ला नानो डर्मिनल पान आवता हुआई चे बेट आइप नाग्यडों हुआई छे आरे सुना अपाट ये narrative अध्य हुआई है már докने कंवकल से लकार से sp मीधाव Sc और ल ड्यक्रा करेसे अध्य हुआ हुआ छे आपड छे ये वे टाइब गेट टर्न आफ थायरीस्टर अथवा SCR अने थायरीस्टर बनने अपड़ा माटे अत्यार एक अच्छे पाची नेक्स टाइप अफ डिवाइश्ट से जलने केवाई जी टी यो, गेट, टर्न, आफ, थाइरिस्टर, जनरली जे SCR वाई से यहने आपड़े टर्न, आउन, कंट्रोल करी सक्किये, टर्न, आफ, कंट्रोल करी सक्किये, नहीं, यह आपड़े जो इसु, सम्बॉल से यहाँ पाड़े, अथा चर्ण, आपड़े, आपड़े एक लाइन लो करे लीजाए, तो एसु, देखाड़े जाको, आपणने, के दिस इस अ, गेट, टर्न, आप अल्फ, एनन, मरलब के तम्हें, गेट, पुल्स, आपड़े जाए, आणने, जो, गेट, गेट, थायरिस्टर के वाई ए को देखातो हो आएछा आपने SCR जेओ देखातो हो आईछा आपने के जी टर्मिनल्स हो आजे देखा डेलू छे अधा स्टोर टाइब आफ अव से फावर घीटीयों पन आता हो आएछा जीटीयों ने में डीसेडवांटे जे हो हाई छे कि जे एने आफ करवा माटे जे करण्ट आपो परता हो आई छे यानी सिंकिंग कैपेबिलेटी बहु वधारे जोईती हो आई छे कि जनरली टू तू फाइब्लेटी अधी रेटेड करण्ट आपने आपो पर ए एतले आपड़े जिटी ओ अधी बहु यूस करता होता ना तीक पन जीटी ओ यूस थाई छे इवन हवड़ेसी ट्रांस्मिशन लाइन माँ पन जीटी ओ यूस थाई छे तो आपड़े यहां एन्नों सिंबोल याद राखवानों छे आ बन्ने सिंबोल साच्छा छे अन्ने आर इतनों ए देखा दो अधी राइस छे आपड़ू M.C.T. मॉस कंट्रोल्ड थाईरिस्टर M.C.T. नू फुलफर्म पहला तो याद राखवी दो यहनू फुलफर्म थाई मॉस कंट्रोल्ड थाईरिस्टर अबे मॉस आपड़े जोए तो मॉस फेट मां मॉस नू फुलफर्म थादू तो मेटल ओक्साइड सेमिकंड़क्टर मॉस फेट मां तो यहाँ पन मॉस कंट्रोल्ड एल्ले के एनू कंट्रोलिंग आजे थाईरिस्टर चे एनू कंट्रोलिंग के हुआ जे मॉस फेट जे हुआ जे मॉस फेट जे हुआ जे मॉस फेट जे हुआ जे एनू कंट्रोलिंग होए एव टर्मीनल लोई छे बरबर तो आ मोस कंट्रोल्ड थाइरिस्टर रही या देखादेलो छे देखाओ माँ ए कैप्सुल टाइप आफ एमसीटी जोई है तो आउ केंग देखादू अपनने होई छे नेक्स्ट टाइप ओफ डिवाइस इस PUT, PUT प्रोग्रामेबल यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर, PUT स्टेंस फोर प्रोग्रामेबल यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर, अगर यूजे टी तम्हें बनी गयला आसो अथवा बनसो यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर, यूजे ट तो UJT माँ जे एनी जे करेक्टरिस्टिक्स होए intrinsic standoff ratio अने एना जे अधर पैरामिटर्स चे ए जो आपने प्रोग्राम करी सक्किए एनो मतलब के जो बदली सक्किए external resistance नी मदद थी तो एने के वाई PUT programmable unijunction transistor तो अहीं एनो जो symbol जोई है तो gate आपने reverse side देखाडेला अछे तो आ gate आ बाजूनी side देखाडेला अछे ए खास याद राखवानू PUT माँ इस सब PN PN टाइप ओप structure तो SCR जेओ structure छे पन SCR माँ जेम inner P layer माँ आपडे gate देखारता होई है छे M आपडे याँ inner N layer माँ आपडे गेट देखाडेलो आई छे तो आगेट के आँसे inner N layer माँ anode cathode अने gate तो आत्रों टर्मीनल हैना होई छे आने reverse माँ आपडे gate टर्मीनल है याँ देखारता होई छे instead of over here तो that is called as a programmable unijunction transistor जेने प्रोग्राम करी सकाए AUJT अने यहना गरा बदा टाइप्स आउता होई छे बरबा तो power PUT पन आउता होई छे अना बद्धा जेना अलाग-अलाग types छे के जी आपणने बजार माँ available छे BUT 208 then BF 869G तो आपड़ा ज प्रकार ना आपणने PUT मार्केट माँ available होई होई से अक परग्रामीबल झुक्शन ट्राँशिस्टर नेक्सेक्टर व डिगार इस सीजन वा टम पर स्विटंडन्न स्करण, तो थी दिए यहां एक इन-बिल्ट जीनर डायोड आपेल होई छे तो ए जीनर डायोड नाली ते एनुँ जे कंट्रोलिंग छे ए थोड़ूक इजी थाई जाई छे अत्वा ए एने जे वोल्टेज जोईता होई छे एना ती ए से आर करता हो छा वोल्टेज जोई छे जे आपने लैब मा य करता होई छे एनुएक नंबर आपेल हो छे 2N4987 प्रकारनू SUS आपेल होई छे तो SUS ना पन त्रोन टर्मिनल आर इतना जोई छे आन्ने जीनर डायोड छे इन्पूट्स गेट आने कैथोड नी वच्चे जे इन्बिल्ट जीनर डायोड होई छे एना लिदे एनी जे ट्रिग हात हो हई छे नेक्स टैप अब डिवाइस हिस सिलिकान कंट्रोल्ड स्वीच सिलिक taken controle स्वीच मां एक अडिश्णल गेट आपे लो अ आए छे आर इतना सिम्बोल होalah चा ने एकडिश्णल गेट आपडे एनो गेट आए एक एडिश्णल गेट आपे लोह आई छे आब्ipedia अ आपन पी एन पी एन लेयर्स होई छे अहीं एक गेट तो हई अच्छे प्लस अहीं एक एक एक्स्ट्रा गेट राखे लोग आई छे वरबर अने एक यह थी तमें जो रिवर्स करण्ट फ्लो कराओ तो यह आफ पॉण थाई सके तो आएनो टर्मिनल आइडेंटिफिकेशन छे आणो प्लस अने यह यह ब्याँ गेट आपेला छे एक SCR जेवज गेट वाई छे अने एक PUT जेव गेट वाई छे अथवा तो आणो आणो फुल्फर्म अने यह यह जे सिंबोल छे आपड़े याद राखो पड़े next type of device is SITH SITH stands for static induction thyristor तो static induction thyristor नो सिंबोल आई इतनो छे एन ओर केथोड अने गेट एना तर्मिनल छे अने एनी characteristics आर इतनी होई छे आगेन इट सब TN-PN type of device छे static induction thyristor GTO जेवु छोई छे पन GTO मा जे आपड़े reverse current आपो पड़े reverse current नी LU बहु बढ़ारे होई छे अने एनी जे turn off time होई छे यह पन बहु बढ़ारे होई छे ज्यारे आनो turn off time GTO करता हो छोई छे तो static induction thyristor अथवा SITH is also very good device आने एनो symbol आने characteristics आपन नहीं आपन ली जे another type of device is ASCR A stands for asymmetrical asymmetrical okay तो asymmetrical SCR नो symbol R इतनो होई छे जनरली आज हे पाड होई छे अमोग बुक्समा खाली आतलोज पाड बतावेल होई छे so this part is generally omitted तो एन आपांत्राओं टर्मिनल आर इतना होई छे एन और क्या थोर आने gate आवात्राओं टर्मिनल होई छे आने जो एनो जो internal construction जोई है तो ए पी एन पी एन डिवाई सक्छे पी एन अलग अलग प्रकार नी अलग अलग डॉपिंग लेगल होई छे अने फ़री थी प अने एन तो आजे आजे जेंक्छन बनें छे दाट इस ओनली डिफ्रेंस बिट्वीन दी एस्यार एन एस्यमेट्रिकल एस्यार बदानी वीड्थ सेम ना थी बदानों डॉपिंग एनाले दे जे एनी टरन अनी टरन अफ धरी शे ए अलग आऊ से मुरब तो धै इस पाल्ड एस्यार एस्यमेट्रिकल स्यार एस्यार जनरली स्यार नी ट्रिगरिंग सर्किट मा यूश्चत हत् वाई जाए अने एनु जनरली ब्लॉकिंग 23 लोग ब्यूट जे पीलूज होई तो that is called as asymmetrical SCR another type of device is called as RCT reverse conducting thyristor reverse conducting thyristor मां symbol R इतना होई छे SCR मां symbol छे और reverse मां एक आपने डायोर लगाड़े लो होई छे यहनो मतलब के reverse मां पन कंड़क्ट करी सके आ डायोर ना लिदे reverse मां पन कंड़क्ट करी सके यहनो मतलब के एनी blocking capability यहाँ जो हूँ negative voltage आपू supply मां थी तो आज यह डायोर छे conduct करवा मंद से इस डायोर विल स्टार्ट कंड़क्टिंग तो यहनी जे blocking capability होई V block that will be equal to 0 there is no blocking capability इतले जैने के राय reverse conducting thyristor तो यहाँ आपड़े reverse blocking नी जरूरद नथी यहाँ के rectified आपनी application नथी तिया आपड़े आपड़े reverse conducting thyristor यूज करी सके so that is called as a reverse conducting thyristor next type of device is very important device which is generally used in residential application as well as for controlling the motor DC motor particularly that is called as a DIAC DIAC stands for diode AC DI means 2 यह ओ डायोड के जै AC एटले के bi-directional होई एने के वाए डायोड तो यहनों जो symbol जोई है आपड़े तो एक डायोड आने आपी जो डायोड बनने डायोड anti-parallel मा लगाडे लाज है यहनों त्रान टर्मिनल से MT2, MT1 अहीं आपड़े एनोड के थोड जेनरली नथी कहता होता जेनरली एने MT2 MT2 एडले में टर्मिनल 2 अने में टर्मिनल 1 ए रित्मि कहता होई जेक आंके इन्टर्चेंजेबल होई जे तो डायोड is a diode AC के जे आम पन कंड़क करी सके अने आर इते पन कंड़क करी सके पर ये कंड्रोल्ड डिवाइस न थी जेम डायोड अनकंड्रोलड डिवाइस जे एम डायोड पन अनकंड्रोल डिवाइस जे एनो एक पटिकुलरली VBO नी वेल्यू होई ए वीबियो नी वेल्यू जारे अपने मढ़े त्यारे ये ओन थाई जाई तो डायक इस एन इंपोर्टन डिवाइस विच इस डायोड एसी बाइडाइरेक्शनल डायोड एउपन कही सक्किये अवे एनी जो एक्विवेलेंट सर्कुट जोई है तार इतना बे डायोड एंटी पैरलल मां कनेक्टेड छे जारे इनहीं पॉजितिव आप ये जारे इन्हीं पॉजितिव आप ये tonight कंड़क कर से अनके ढ़ने डायोड जोई है तो इस अगिए ने पी एन पी एन टाप उट अपव डिवाइस अस पी जैरेक्टेड देयर फर्टनिल ये m2 पॉजिटीव होई जारे कन्ड़क करे है अने जारे p n p n एतला के आज है आज ए n1 छे जारे negative आइसिंग आपी होई जारे r इतनु पउज तरह से positive मा रगल तरह से ओके सो इंटर्ना कांस्रक्शन एनू काई कारी इतनू होई से रोबर अने एनी करेक्रिस्टिक्स जो ही है वी आई करेक्रिस्टिक्स तो आजे पर अपने सपोज आर इतनू वोल्टेज आपिया पॉजिटिव औने नेगेटिव लेवको फोरवर बायसिंग करिया है तो यहले के एनी पॉजिटिव इपोनि वी लिवी उपर आपने पहुंचिये त्यारे ए डायक ओन था ही जासे एले रिते जारे एनने रिवस बायस करिये और यह नेगेटिव आपिये और यह पॉजिटिव आपिये त्यारे आपने थॉर्ड़ क्वर्डन्ट आप рок आपरेशन देखाड़े जह, so that is called as a diac, diac is diode AC, अने आ बदी जहनी आएनो symbol जह, symbol आपड़े याद राखवानों जह, आएनी equivalence अर्गीट छे, आएनू construction छे, आएनी characteristics जह, आएनी characteristics जह, तो आएनी characteristics पन आपने याद हभी जह, आएने फरी ती आपड़े डीटेल मा पने भणी शो, next time, आवे next device छे, एने केवाई triac, try एटले, triode, अने AC एटले alternating current, तो triode, AC ने triac पने केवाई, तो triode लो symbol काई गारी इतनो हाई छे, इन्या बे SCR देखाड़े ला हाई छे, अने gate 1 देखाड़े लो हाई छे, तो त्रों, एना त्रों टर्मिनल थाए, by MT2, MT2, MT1, अने gate, तो triac, we can also called it as a bidirectional SCR, एक SCR आर इतनो connected हाई, अने भी जो SCR आर इतनो connected हाई, अने बनने ना gate, combine करेने एक complete gate बनाये लो हसे, अने येना त्रों टर्मिनल थासे, MT2, MT1, अने gate, MT2 एतले main terminal 2, अने MT1 एतले main terminal 1, अने आपने एक gate मर से, तो आथ है आपड़ू, triac, जे आपड़े fan regulator circuit में यूज़ करता होई है, छी है, एननों जो internal construction जो ही है, इस रिते, N, P, N, P, आत्री जो पात बने, अने P, N, P, N, आए एक चोथो पात बने, तो triac can operate in all four modes, अने तह में positive, MT2 करो, negative MT1 करो, अने positive gate आपो तो आपने एक अंड़क करे, reverse करो, MT2 ने positive करो, MT1 ने negative करो, तो पाने एक अंड़क करे, अनने gate positive आपो के negative आपो, तो पाने एक अंड़क करे, तो triode AC अथा तो triac can also be used in all four modes, अके, परो पर यह बदा mode काया चे, अपड़े जो ही है, तो triac नी characteristics का आर इतनी होई छे, आ characteristics आपड़े SCR नी characteristics है, अई यह, voltage अने current characteristics, एटले के forward voltage अने forward current, यह देखाड़े लोजे, mode 1+, mode 1+, एटले MT2 ने positive आपिऊ, अने MT1 ने negative आपिऊ, अने gate ने positive आपिऊ, अने gate ने positive आपिया, तो, आई यह, MT2 ने positive करेलू छे, MT1 ने negative करेलू छे, अने gate ने positive आपिऊ, त्यारे आर इतनी होई अपड़े characteristics मोड़े, ए तरी ते, first quarter नी characteristics आपड़े 1- माइनस माटे पन लेई सकिए, कि MT2 ने positive आपियो, MT1 ने negative आपियो, पन gate ने आपड़े negative करेलू छे, ओके, तो, आने केवाई, 1-, आने केवाई, 1-, तो, 1+, आने 1- माइनस मोग, that is, first quadrant of operation, एमाँ आपनने SCR जेवीच characteristics मोड़े, the characteristics is similar like our SCR, तो, gate current में विल्दू जे आपड़े change करिए, एमाँ आपड़े, आनी, characteristics पड़े change करी सकिए, अवे, 3rd quadrant operation में वाद करिए, तो, एमाँ आपने 2 मोड मरता होई छे, 3- माइनस मोड अने 3+, मोड, अवे, तमने खबर पड़ी गिया से, के mode 3 के म के, कांके 3rd quadrant, आने पहलू quadrant के वाई, आ बीजू quadrant छे, आ त्रीजू quadrant छे, आना चोथू quadrant छे, तो, 3rd quadrant में आपने वाद करिए छे, आनने positive gate साथे वाद करिए, तो, एने के भाई, 3+, मोड, negative gate current साथे वाद करिए, तो, एने के भाई, 3- माइनस मोड, ओके, तो, MT2 positive, MT1 negative with gate, gate current positive is called as a 3 plus mode, similarly, 3- मोड, MT2, this should be, similarly, 3- is MT2 positive, MT1, MT2 positive, MT1 negative and gate negative, gate negative होए, तो, एने mode 3- operation के भाई, तो, आ था यू अगड़ू ट्रायक, अहिना पन ए त्रीजा quadrant operation मा पन control operation आपने आपी सके, ओके, तो, there are 3 mode, there are 4 modes of operation of triac, one is called as a 1 plus, 1 minus, 3 plus and 3 minus mode of operation, okay, so quadrant 1 and quadrant 3, we can operate, this two, so that is a triac, now, next important device is a thyristor, thyristor, we are going to study in detail, thyristor or it is also called as an SCR, SCR.KYNS, silicon controller rectifier, it was first introduced by Bell laboratory and first prototype was introduced by GEC lab, that is in USA in 1957, ओकड़ी सोना 57 मा पहलू thyristor बनियो दू, now, later on, many such devices like similar type of characteristics, dioc, trioc, SCS, PUT, GTO, जैना आमना symbols आपड़े बगा जोया, तो, ए बदा डेवलाप थाया, और ये बदा नी characteristics के भी आथी, ये बदा नी characteristics is similar to thyristor, so, the whole family of semiconductor device is given the name thyristor, ये थायरिस्टर पछे आखी एक family name आपई दीदू, के जे PN, PN type of devices हो, आए बदा ने पछे आलको है, ये थायरिस्टर फेमिली हो कई दीदू, के जेमा SCR आवे, डायक आवे, ट्रायक आवे, GTO आवे, PUT आवे, SCS आवे, आब जाज डिवाइस अंदर आई जाए, तो thyristor is actually a characteristics और a family under which various devices will come like SCR, ट्रायक, डायक, एट्सेटरा, येमा जे SCR छे, silicon control rectifier, that is the oldest and most widely used member, oldest छे अन्ने most widely used, ये जे डिवाइस छे येने के भाई SCR, तो आपड़े या मुखवार thyristor वर्ड यूज़ करता होई है, ये मुखवार SCR वर्ड यूज़ करता होई है, जो बन्ने वस्तू अहीं सेम अच्छे, thyristor को के SCR को बन्ने वस्तू अहीं आपड़ा माटे सेम अच्छे, पर थाइरिस्टर वर्ड कही रिते आवे, तो thyristor तो एक पहला डिवाईस आवदो जेने के वाई थाइरेट्र ट्यूब, अध्या रे अपसलूट थे ये लूज़ेन आपड़े भनता नती, पन थाइरेट्र ट्यूब ये वर्ड लिदो थाईर, अन्य एनी जे करेक्टरिस्टिक्स चे ए ट्रांजिस्टर जेवी छे, आप अन्य न गबाइन कर दीजा तो आपन अगड़ ओड़े थाइरेट्र, ओके तो थाइरेट्र नो जे पैल्लू डिवाईस चे जेने के वाई सिलीकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर, तो आपने नेक्स ताइम स्टाट कर इशू, ओके तो नेक्स ताइम ये विल स्टाट वि सिलीकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर रेके SCR नो जो इसू, ओके तो थैंक यू, we will meet again in the next lecture.